Hi welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व करते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। हमारा कह रहा है कि find the area of the following regular hexagon. तो रेगुलर hexagon है और इसकी एरिया फाइंड करनी है। तो हमें पहले जानना पड़ेगा कि रेगुलर hexagon के मतलब क्या होता है। देखिए रेगुलर hexagon का मतलब ये होता है कि hexagon in which all sides are equal and all interior angles are also equal. ठीक है, मतलब कि ये जो साइड्स हैं, ये वाली, ये वाली, ये वाली और ये, ये और ये, ये चारों साइड्स जो हैं M N, N O, O P N, P Q N, Q R N, R M, ये चारों, पांचों सॉरी छह साइड्स ये क्या है, ऑल आर इक्वल और इंटीरियर एंगल्स भी इक्वल होते हैं। मीन जितने भी एंगल्स हैं, ये ये वाला एंगल है, angle N, angle O, P Q R M, ये जो एंगल्स हैं ये सारे के सारे एंगल्स भी इक्वल होते हैं। That is called regular hexagon. अब हमें करना क्या है कि इसकी एरिया फाइंड करनी है। इसकी एरिया फाइंड करने के लिए हमें ये हाइट निकालना पड़ेगा इसको, ठीक है, क्योंकि हम इसको तीन भागों में डिवाइड कर दिए हैं, एक ये ट्रेंगल और एक ये हो गया रेक्टेंगल और फिर ये हो गया ट्रेंगल। तो इन तीनों का यदि हम एरिया सम कर देंगे तो हमारा आ जाएगा, है कि नहीं। तो हमें इस ट्रेंगल की एरिया फाइंड करने के लिए ऊपर वाला हमें पहले हाइट फाइंड करना पड़ेगा, ये हाइट और हाइट फाइंड करना पड़ेगा और ये बेस फाइंड करना पड़ेगा। यदि हमारा हाइट और बेस मिल गया तो आसानी से हम क्या करेंगे, इसकी एरिया फाइंड कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर अब ध्यान दीजिएगा, जो एम एन ओ है और जो ये आर क्यू पी है, जो ट्रेंगल है, ये दोनों ट्रेंगल्स क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, मीन्स एकदम एग्जैक्टली सेम एरिया के होंगे, क्योंकि ये रेगुलर hexagon है और रेगुलर hexagon में ये जो ऊपर वाला ट्रेंगल है और नीचे वाला ट्रेंगल है दोनों इक्वल होते हैं, मतलब कि एरिया में। तो ऊपर वाला ट्रेंगल क्या है या फिर नीचे वाला, दोनों ट्रेंगल जो है आइसोसेलेस ट्रेंगल है। आइसोसेलेस का मतलब क्या होता है कि दो साइड जो बराबर होते हैं किसी ट्रेंगल के, तो यहाँ पर दो साइड बराबर है, ये भी थर्टीन है, एम एन भी थर्टीन है, तो ये भी क्या है थर्टीन सेंटीमीटर है, कौन सा, एन ओ। तो दो साइड जब बराबर हैं तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल हो जाता है और इस कारण से इसका जो एल्टीट्यूड है वह अपोजिट साइड को बाइसेक्ट करता है। बाइसेक्ट करने का मतलब कि एकदम बराबर बीच में से काटता है, ठीक है। मतलब कि ये जो लेंथ होगी इधर से एम, यहाँ से हम मान लें इसको ए, तो एम ए जो लेंथ होगी एम ए, वही लेंथ होगी ए ओ, ठीक है। तो और यहाँ पर भी वही बात होगी, आर यहाँ हम मान लें कि बी है तो आर बी जो होगा वही बी पी होगा, ठीक है। अब हम इतना समझ गए, हमें क्या करना है, पहले ए एन निकालना है, ए एन। तो ए एन कैसे निकालेंगे, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ध्यान दीजिए, हमें इन तीनों को ऐड करना पड़ेगा पहले, क्योंकि हमें ये पूरा दिया हुआ है, इसकी हाइट दिया हुआ है ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तो हम ये करेंगे, from the figure, from the given figure, from the given figure क्या होगा, हम यदि ए एन को ऐड करें, A N plus A B, A B, ठीक है, क्या किया हमने, हमने ए एन ले लिया, ये हाइट, उसके बाद से इसमें ऐड कर दिया ए बी, फिर हम ऐड करेंगे बी क्यू, ठीक है, प्लस बी क्यू, तो इन तीनों का हाइट का सम कितना होगा, 23, ये दिया हुआ है, है कि नहीं। अब जो है 23 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो यहाँ पर ए एन क्या है और बी क्यू क्या है, ये दोनों क्या होंगे, सेम लेंथ के होंगे, क्योंकि ये दोनों क्या है, रेगुलर hexagon के एल्टीट्यूड्स हैं, ये दोनों ट्रायंगल्स के, और ये दोनों ट्रायंगल क्या है, आइसोसेलेस ट्रायंगल्स हैं और इक्वल एरिया है, इसलिए इनके जो एल्टीट्यूड्स होंगे वो भी इक्वल होंगे, ठीक है। तो ये दोनों इक्वल होंगे तो हम इनको एक्स मान सकते हैं, तो x plus A B plus x equal to twenty three. एक और बात, ए बी कितना होगा, तो ए बी जो है, ए बी की जो हाइट होगी वही पी, पी ओ की होगी, और पी ओ की जो हाइट है वही आर एम होगा। आर एम मतलब साइड ऑफ द hexagon, एक साइड का लेंथ कितना है hexagon का, 13 सेंटीमीटर, तो ए बी तो उतना ही होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये जो है वही तो पी ओ के बराबर है और आर एम के बराबर है, तो ये 13 होगा। मीन्स एक्स और एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा 13 इक्वल टू हो जाएगा 23। अब हम यहाँ से एक्स निकाल सकते हैं, तो यहाँ से हम कर लेंगे एक्स फाइंड, तो यहाँ से हम करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एक्स निकलेगा 23 माइनस करेंगे तो मिलेगा 10, और 2 से डिवाइड कर देंगे, है कि नहीं। समझिए यहाँ पर पहले हम इसको ट्रांसपोज कर दिए तो माइनस कर दिए इसमें से, तो 10 आ गया, और 2 से फिर डिवाइड करना पड़ता है क्योंकि मल्टीप्लाई है एक्स में, ठीक है, तो टू वन जा टू और ये टू फाइव जा टेन, मीन्स फाइव आ जाएगा। मतलब कि हमारा जो ये लेंथ आ गया ए एन, वो आ गया 5 सेंटीमीटर। क्लियर हो गया, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब ये आ गया 5 सेंटीमीटर, तो अब हम ये निकाल सकते हैं, कौन सा, मैं आपको डिफरेंट कलर से दिखा रहा हूं, ये एम ए फाइंड कर लेंगे, M A, M A find करेंगे, और ये फाइंड करने के लिए हम लगाएंगे पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। तो हम यहां पर फाइंड करते हैं अलग से थोड़ा सा, तो in triangle, M A N by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem क्या मिलेगा, ए एम का स्क्वायर, ए एम का स्क्वायर प्लस ए एन का स्क्वायर, ए एन का स्क्वायर वो इक्वल होगा किसके, एम एन के स्क्वायर के, एम एन के स्क्वायर के, यही होता है ना, means sum of, sum of squares of base and altitude is equal to square of hypotenuse, यही होता है। तो ए एम कितना होगा, ए एम का नहीं पता अभी, हमें ये निकालना है। तो A M square plus A N कितना है, ए एन हमें पता चल गया है फाइव सेंटीमीटर, तो ये फाइव का स्क्वायर हो जाएगा इक्वल टू एम एन कितना है, एम एन ये रहा थर्टीन, थर्टीन साइड का स्क्वायर है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ए एम स्क्वायर निकाल लेंगे, तो A M square equal to हो जाएगा थर्टीन का स्क्वायर होता है वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन, और ये ट्रांसपोज करके माइनस करेंगे, फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो अब यहाँ से निकल जाएगा ए एम का स्क्वायर इक्वल टू निकल जाएगा यहाँ पे वन हंड्रेड फोर्टी फोर, माइनस करिए मिलेगा नाइन में से फाइव जाएगा फोर आएगा, सिक्स में से टू जाएगा फोर आएगा वन आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ए एम हम निकाल लेंगे, तो ए एम बराबर हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ one hundred forty four, और आप जानते हैं ये किसका होता है, ट्वेल्व सेंटीमीटर का स्क्वायर होता है, तो ट्वेल्व सेंटीमीटर आ गया। ओके, तो ए एम आ गया आपका, ए एम आ गया ट्वेल्व सेंटीमीटर। अब ये समझिए ध्यान से कि ट्वेंटी, यदि ये ट्वेल्व सेंटीमीटर है इतना, तो ये भी क्या होगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये भी ट्वेल्व सेंटीमीटर ही होगा, क्योंकि ये सिमेट्रिकल है, ठीक है। तो मतलब कि अब हमें निकल गया इसका, इस ट्रायंगल का बेस एम एन ओ का बेस निकल गया एम ओ। तो यहाँ से हम डायरेक्टली लिख सकते हैं कि इसलिए यहाँ पर क्या होगा, base M O, M O जो होगा वो हो जाएगा ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। क्यों होगा ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर एम ओ, या फिर एम ओ भी होगा और आर पी भी होगा, ठीक है। तो हम केवल एम ओ ही लेंगे क्योंकि यहाँ पर ट्रायंगल, इसी ट्रायंगल के एरिया का दोगुना कर देंगे तो इस ट्रायंगल का भी ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो ए एम हो गया है ट्वेल्व सेंटीमीटर, ए एम तो एम का दोगुना कर देंगे तो ये हो जाएगा एम ओ, और वही एम ओ लिख दिया मैंने ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। देखिए यही चीज आपको करनी है बस, इसमें इतना कर लेने के बाद अब आराम से एरिया फाइंड हो जाएगा। तो अब यहाँ पर एरिया फाइंड कर लेंगे, area of the regular hexagon, regular hexagon equal to क्या हो जाएगा, पहले निकालेंगे एरिया ऑफ ट्रायंगल, इस ट्रायंगल के area M N O, area of triangle M N O plus area of, area of this, ये जो, ये जो रेक्टेंगल है, ठीक है, मतलब कि ये वाली एरिया, जो ये वाली एरिया है रेक्टेंगल वाली, वो एरिया कितनी होगी, one by two area of rectangle, one by two into base into height करेंगे इसमें, सॉरी इसमें लेंथ इंटू ब्रेथ करेंगे, rectangle, area of rectangle, P, आप इसका नाम लिख सकते हैं क्या, एम आर पी ओ, या कुछ भी अपने हिसाब से नाम रख सकते हैं इसको, किसी भी सीक्वेंस में ले लीजिए इसके चारों लेटर्स को। तो इतना plus area of triangle, area of triangle नीचे वाला आर क्यू पी, लेकिन हम जानते हैं कि area of triangle R Q P और area of triangle M N O, ये दोनों का एरिया जो है सेम है, तो सेम, सेम तरीके से निकालेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, निकल जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा वन बाई टू इंटू, यहाँ पर देखिए बेस इंटू हाइट, बेस क्या है, एम ओ है, और एम ओ कितना लेंथ है, एम ओ का लेंथ है ट्वेंटी फोर, लिख देंगे ट्वेंटी फोर इंटू हाइट कितना है यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर, तो फाइव यूज कर लेंगे, क्लियर है। प्लस एरिया ऑफ रेक्टेंगल कितना होगा, इसका एरिया, तो ये जो लेंथ है आर पी वो ट्वेंटी फोर है, length, length is twenty four into length मतलब ये मैं कह रहा हूँ यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये वाला लेंथ, उसके बाद से ये वाला लेंथ क्या है, ब्रेथ, ये होगा ब्रेथ इतना यहाँ तक, ये साइड ऑफ द hexagon है तो साइड कि-, कितना है, सॉरी थर्टीन, ओके प्लस करेंगे, ये जो एरिया होगी एकदम इसी के बराबर होगी, तो हम इतना ही डायरेक्टली लिख देंगे one by two into twenty four into five, ठीक है। दोनों ट्रायंगल की एरिया सेम होगी इसलिए मैंने ऐसा कर दिया। अब यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं, तो टू से कटेंगे यहाँ पर तो ये मिलेगा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव कितना होगा सिक्सटी हो जाएगा, सिक्सटी प्लस यहाँ पे मल्टीप्लाई करिए थर्टीन फोर जा, फिफ्टी टू, और थर्टीन टू जा twenty six, twenty six and five, twenty six and, twenty six and five thirty one, ठीक है, तो थ्री हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा। प्लस यहाँ पे भी वही होगा, कटेगा यहाँ पे और ये ट्वेल्व हो जाएगा, बारह, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी हो जाएगा। अब इन सबको यदि ऐड करेंगे तो पहले हम ऐड करते हैं यूनिट्स प्लस को, जीरो प्लस टू प्लस जीरो कितना आएगा, टू आएगा, सिक्स प्लस वन सेवन और सेवन और सिक्स थर्टीन, थर्टीन का थ्री कितना बचा वन कैरी ओवर, और वन ऐड करेंगे थर्ड वाले यहाँ पर थ्री में, तो थ्री और one four, four hundred thirty two क्या हो जाएगा centimetre square. This is the area of this regular pentagon. देखिए ये एक तरीका है जो कि फाइंड करने का, अलग अलग ट्रायंगल का दोनों ट्रायंगल का ऐड कर दीजिए और बीच में रेक्टेंगल का ऐड कर दीजिए। लेकिन एक और तरीका है, यदि मैं इसको ऐसे करूं तो इस तरीके से भी फाइंड कर सकते हैं। देखिए कैसे, यदि मैं इसको फिर से बना लेता हूँ रफली यहाँ पर, ठीक है, ऐसे दिया हुआ है मान लीजिए, तो यहाँ पर हम बीच में से इसको पार्टीशन कर देंगे बीच में से, ठीक है, और ये दो इक्वल ट्रेपेजियम्स में कन्वर्ट हो गया, एक कौन सा, एक ये वाला और एक ये वाला, ठीक है। इन दोनों ट्रेपेजियम्स के एक के एरिया निकाल लीजिए और एक का दोगुना कर दीजिए तो हो जाएगा। और इसके एरिया कैसे निकलेगा, देखिए ये वाली लेंथ हमने फाइंड जैसे किया था, ये वाला, ये जो लेंथ कैसे फाइंड किया था, हाइट, यही तो हाइट है ना इस Trapezium की, मतलब ये जो है, ये जो लेंथ है यहाँ पर आर है और ये क्या है, एम है, ये आर एम जो होगा वो क्यू और ये क्या है, ए है, क्यू और सॉरी ये, ये हो जाएगा N, Q N, Q N और आर एम जो होगा वो पैरेलल साइड्स हो जाएंगे, ठीक है, पैरेलल साइड्स। और ए एम क्या होगा, डिस्टेंस बिटवीन देम, और ये डिस्टेंस बिटवीन देम क्या निकला था यहाँ पर, ए एम वो निकला था ट्वेल्व, ओके, और ट्वेल्व हो गया। उसके बाद हमें पैरेलल साइड्स पता है, ये थर्टीन होगा और ये पूरा हाइट दी हुई है कितना, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री ये पूरा हाइट यहाँ से यहाँ तक दी हुई है। तो आराम से हम यहाँ पे यदि इसकी एरिया से फाइंड करें तो कितना आएगा, थोड़ा सा हम यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं शॉर्टकट में यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर क्या करते हैं तो हो जाएगा वन बाई टू इंटू, देखिए one by two into sum of parallel sides है ना, सम ऑफ पैरेलल साइड कितना हो जाएगा thirteen plus twenty three, thirteen plus twenty three करना पड़ेगा, ट्वेंटी थर्टीन हो गया ये और ट्वेंटी थ्री हो गया ये, इंटू हाइट, हाइट क्या होगा ये ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, और इसी का दोगुना करना है तो दोगुना करेंगे तो यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए इंटू टू से, तो ये टू टू से कैंसिल हो जाएगा, केवल इतना ही बचा। थर्टीन और ट्वेंटी थ्री में ऐड करेंगे तो मिलेगा three two three two six और two one three, thirty six में ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका कितना आएगा, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू का two seven carry over and twelve three जा thirty six, thirty six and seven forty three. तो देखिए उतना ही आ रहा है सेंटीमीटर स्क्वायर। तो कहने का मतलब है कि आप इस तरह से भी निकाल सकते हैं, इसकी एरिया का दोगुना करके, इस Trapezium की एरिया का दोगुना करके हमने निकाल लिया। तो ये दो तरीके हैं, आप फाइंड कर सकते हैं, तो कोई भी एक तरीका लिया, लेकिन पहले पहले आपको ये वाली तो लेंथ निकालनी पड़ेगी ना, ए एम तो निकालना ही पड़ेगा और ये जो ए एन है वो भी निकालना पड़ेगा। तो इसमें मैंने पूरे डिटेल में बता दिया है, तो आप इसको कई बार देख लीजिएगा ताकि आपको एकदम क्लियर हो जाए कि कैसे निकालना है। Thank you so much for watching. अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे नेक्स्ट चैप्टर का, इसी के आगे वाला। ओके, तो थैंक यू सो मच, वो भी देख लीजिएगा और कमेंट जरूर करते रहिए क्योंकि मुझे थोड़ा सा इससे प्रोत्साहन मिलता है, मुझे उससे इंस्पिरेशन मिलता है और मुझे मन करता है कि हाँ मैं और बनाऊँ, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं, आप लोग इंटरेस्टेड हैं इसमें।